Welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास फोर्थ के लिए humara bharat बुक से चैप्टर नंबर सिक्स को पढ़ाऊँगी। पूरे ही चैप्टर के सभी question answer लिखने समझाऊँगी कि एग्ज़ाम में कैसे लिखोगे। फिर बच्चों उसके बाद अक्सर एग्ज़ाम में जो जो क्वेश्चन रिपीट होते हैं लास्ट में वो भी बताऊँगी कि कौन-कौन से क्वेश्चन हैं। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। चैप्टर को पढ़ने से पहले इन चारों दिशाओं को लर्न करना सीखेंगे, क्योंकि अगर आपको ये चारों दिशाएँ ना पता हुई तो आप इस पूरे ही चैप्टर को या, या फिर पूरी ही बुक को ढंग से समझ ही नहीं पाओगे। तो अब सभी बच्चे जानते हैं दिशाएँ चार होती हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। तो आप सभी को याद रखना है कि हमेशा सूरज पूरब की दिशा से उगता है, यानी कि आप जिस जगह पर रहते हो सुबह के वक्त सूरज जिस जगह से उग रहा है वो जो दिशा होगी पूरब होगी। अगर आप उस दिशा की तरफ अपना मुंह करके खड़े हो जाओगे तो वो दिशा पूरब कहलाएगी और आपका सीधा हाथ दक्षिण की तरफ होगा, उल्टा हाथ उत्तर की तरफ होगा और जिधर की साइड आपकी कमर होगी वो दिशा पश्चिम की होगी। तो उम्मीद करती हूँ सभी बच्चे अच्छे से समझ गए होंगे। चैप्टर पढ़ते हैं। बुक के पेज नंबर 51 पर चैप्टर 6 है, जिसका नाम है Bharat के pathari bhag। यानी कि बच्चों हम इस चैप्टर में Bharat के जो pathari bhag हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। मगर अब पहले ये जानना ज़रूरी है कि पठार किसे कहते हैं और पहाड़ किसे कहते हैं। तो सभी बच्चे जानते हैं कि पहाड़ ज़मीन से, देखो यहाँ पर ये ज़मीन है, ज़मीन से बहुत ज़्यादा ऊंचे होते हैं और जो बच्चों पठार होते हैं ये पहाड़ों से कम ऊंचे होते हैं, यानी कि इनकी ज़्यादा ऊंचाई नहीं होती है। ये ऊबड़ खाबड़ यानी कि कम ऊंचे होते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। और पहाड़ देखो कितने ज़्यादा नोकीले हैं, मगर इनकी नोकें नहीं होती हैं पहाड़ पठारों की, पहाड़ों की तरीके से। चैप्टर पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अभी तक हमने Bharat के पहाड़ों के बारे में पढ़ा, नदियों और मैदानों के बारे में भी पढ़ लिया। तो बच्चों इस चैप्टर में हम pathari भागों के बारे में पढ़ेंगे। अ पठार पहाड़ों की तुलना के अंदर कम कुछ कम ऊंचे होते हैं, अभी मैंने आपको बताया था। और जो इनका ऊपरी हिस्सा होता है पहाड़ों की तरह इनकी चोटी नहीं होती है, बल्कि इनका पठारों का ऊपरी हिस्सा चपटा और सपाट होता है। जिस तरीके से पहाड़ों की नोकें होती हैं पठारों की नहीं होती हैं। अब बच्चों जो Bharat का प्रायद्वीपीय भाग है अधिकतर वो पठारी है। प्रायद्वीपीय भाग यानी कि जो जगहें पानी से घिरी हुई होती हैं तीन तरफ से, उसे प्रायद्वीप कहते हैं। तो Bharat के जितने भी प्रायद्वीपीय स्थान हैं वो ज़्यादातर पठारी हैं और ये बहुत बहुत पुरानी चट्टानों से बना है। अ, आपने हिमालय पर्वत और मैदानों के बारे में भी इससे पहले वाले चैप्टर्स में पढ़ा था।
तो मगर इसके बावजूद भी बच्चों, जो पठारी भूभाग यानी कि जो पठारी ज़मीन होती है, वो इन हिमालयी पहाड़ों से इनसे ज़्यादा पुरानी है। इस पठारी भाग की ज़मीन बहुत ज़्यादा कठोर और ऊबड़ खाबड़ होती है, जैसे कि भी आपने पिक्चर में देखा था। अब देखो पठारों के आपको नाम जानने हैं, इम्पोर्टेंट है, हैंड टू हैंड कॉपी में लिखना और हैंड टू हैंड इसको लर्न कर लेना। पहला है मालवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार, छोटा नागपुर का पठार और दक्कन का पठार। चार पठार हैं यहाँ पर। देखो बच्चों, मैप के अंदर चारों ही पठार हैं यहाँ पर। मैं आपको बता देती हूँ कौन कौन से हैं। तो चारों पठार यहाँ पर हैं। देखो पहले दिशाएं लिख लोगे, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। तो दक्कन का पठार इस जगह पर है, मालवा का पठार यहाँ पर है, बुंदेलखंड का पठार है ये, और ये छोटा नागपुर का पठार है। अब बच्चों आपको एक बात और याद रखनी है कि जितने भी पठार हैं उनके बीच में बहुत सारी नदियाँ बहती हैं, जिनके नाम हैं नर्मदा, ताप्ती, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। और बच्चों इन पहाड़ों पठारों के आसपास की जो ज़मीन होती है वो मैदानी भागों की तुलना के अंदर कम उपजाऊ होती है, किंतु यहाँ पर भी कृषि होती है, यहाँ पर भी गांव बसे होते हैं, लोग रहते हैं। पठारों के बारे में नज़दीक से जानने के लिए ऐसे ही एक नगर भोपाल के भ्रमण के लिए बच्चों का एक एक दल विद्यालय की तरफ से गया। समझ में आया कि पठारों के बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हासिल करने के लिए एक स्कूल से बहुत सारे बच्चे कहाँ गए, भोपाल गए, ताकि वे पठारों के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकें। अब भोपाल क्या है बच्चों, मध्य प्रदेश की राजधानी है। और मध्य प्रदेश कहाँ है, बीचम बीच हिंदुस्तान के मानचित्र में आपने देखा होगा मध्य प्रदेश है। मध्य का मतलब ही बीच होता है। तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल मालवा के पठार के ऊपर बसा हुआ एक शहर है। मालवा का पठार उत्तरी उत्तरी Bharat के मैदान से ऊंचा है। यदि हम दिल्ली से जाएं तो धीरे धीरे ऊंचाई बढ़ती जाती है। इस पठार पर चंबल, बेतवा आदि नदियां बहती हैं मालवा के पठार पर। याद रखोगे, याद रखोगे कि मालवा के पठार पर कौन कौन सी नदियां बहती हैं, चंबल, बेतवा आदि नदियां बहती हैं। अध्यापक बच्चों को भोपाल शहर घुमाने के बाद दो झीलों के पास भी ले गए, जिन्हें बड़ा तालाब और छोटा तालाब कहा जाता है, और दोनों ही कहाँ पर हैं, मध्य प्रदेश भोपाल में हैं। इन दो तालाबों को भोजताल के नाम से भी जाना जाता है। इसी के नाम से शहर का नाम भोपाल पड़ा है, क्योंकि ये दोनों ही तालाब फेमस हैं यहाँ पर। और इन और इसको क्या कहते हैं, भोजताल कहते हैं इन तालाबों को, तो इसी वजह से भोपाल का नाम भोपाल पड़ा है।
अब भोपाल घूमने के बाद जो उन्होंने गाइड रख रखा था, उसने उनको विदिशा जाने की सलाह दी। सभी बस से विदिशा की ओर रवाना हुए। उत्तर की ओर लगभग 20 किलोमीटर चलने के बाद बस घुमावदार रास्ते से नीचे उतरने लगी। तो वैभव ने पूछा कि हम किसी पहाड़ी पर तो चढ़े नहीं, फिर ये ढलान कैसे आ गई? तो गाइड ने सबको बताया कि हम भोपाल भोपाल का जो पठार है, हम उससे नीचे उतर रहे हैं, क्योंकि बच्चों पठार भी एक तरीके से पहाड़ ही होते हैं, ऊँचे नीचे होते हैं और ये ज़मीन की तुलना में ऊँचे होते हैं। इस वजह से ढाल महसूस होता है, जैसे कि पहाड़ों पर महसूस होता है। विदिशा का पठार भोपाल के पठार के से कम ऊंचाई पर है, कम ऊँचा है। अ गाइड ने आगे बताया कि विदिशा विंध्याचल के पठारी भाग पर बसा शहर है। क्या बताया गाइड ने बच्चों को कि जो विदिशा नाम की जगह है वो विंध्याचल के पठारी भाग पर बसा हुआ एक शहर है। बेतवा नदी यहाँ से होकर गुजरती है। याद रखोगे कि कौन सी नदी होकर गुजरती है, नदी का नाम क्या है? बेतवा नदी है। तो शुभी ने नीचे झुककर कहा कि मिट्टी का रंग कैसा है? तो अध्यापक ने सबको बताया कि पूरे पठारी भागों में ज़्यादातर स्थानों की जो मिट्टी है वो काली होती है। नेक्स्ट टॉपिक है कगार के तले बसा गांव। विदिशा से चलने पर बालमपुर गांव आ गया, यानी कि विदिशा से जब वो आगे पहुंचे तो बालमपुर नाम का गांव आ गया। और यहाँ पर बच्चों स्थानीय नदियाँ पठार के कगार से उतरती हैं, अपने साथ कंकड़ बालू आदि लाकर कगार के पास वाले क्षेत्रों में छोड़कर आगे बढ़ जाती हैं। कगार नामक जगह से कुछ दूर गांव के समतल हिस्से पर काली और चिकनी मिट्टी की ज़मीन है और ये जो ज़मीन है काफ़ी उपजाऊ होती है। इस क्षेत्र में कगार से उतरते स्थानीय नालों पर छोटे-छोटे बांध भी बनाए गए हैं। आ, तो इन बांधों के दो लाभ होते हैं, लोगों को सिंचाई के लिए पानी मिल जाता है, दूसरे नदी के साथ जो कंकड़ बालू पत्थर आते हैं वो खेतों तक नहीं पहुंच पाते हैं, इससे खेत खराब होने से बच जाते हैं। आगे गांव गाइड ने बताया कि गांव के किसानों ने कुएं भी बना रखे हैं, लेकिन यहाँ पर कुएं बहुत कम बनाए जाते हैं। तो ऐसा क्यों किया जाता है, यहाँ पर कुएं क्यों कम होते हैं, बच्चों ने पूछा। तो टीचर ने उन्हें जवाब दिया कि बेटा जो तुम्हारा गांव है उत्तर प्रदेश में है और वहाँ पर जो पानी है ज़मीन से कम गहराई पर निकाल लिया जाता है, लेकिन जो पठारी भाग होते हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा कठोर चट्टानें होती हैं और पानी भी बहुत ज़्यादा गहराई पर मिलता है, तो इसी वजह से यहाँ पर कुएँ बहुत कम होते हैं। तो इसी वजह से जो यहाँ के लोग हैं वो कुओं को बहुत बन, कम बनवाते हैं। अब पठार के गाँवों में खेती, खेती किस तरीके से होती है, तो अध्यापक ने कहा कि गांव जाए और खेतों की तरफ ना जाए तो गांव आना अधूरा होता है, अगर खेत ना देखें तो।
गाइड ने एक स्थानीय किसान महावीर को अपने साथ ले लिया। बच्चों ने अध्यापक और गाइड को छोड़कर अब महावीर को घेर लिया, जो कि एक कृषक थे, किसान थे। नूरी ने उछलकर उनसे पूछा कि यहाँ आप किस चीज़ की खेती करते हैं? तो महावीर ने बताया कि यहाँ मैं गेहूँ, चना, मसूर की खेती करता हूँ। आ, हम फसलों को बदल बदल कर उगाते हैं, यानी कि बोते हैं, जिससे कि मिट्टी अपने उपजाऊपन को बनाए रखती है। यहाँ पशुओं के लिए चारे की कमी होती है, इसलिए यहाँ के किसान बड़े पैमाने पर ज़्यादा पशु नहीं पालते हैं, यानी कि पशुपालन नहीं करते हैं, सिर्फ घरेलू तौर पर ही पशुओं को पालते हैं, क्योंकि यहाँ पर उनके खाने के लिए चारे की घास वगैरह की कमी होती है, क्योंकि ज़्यादातर एरिया पठारी है, ऊबड़ खाबड़ है। अब महावीर ने बच्चों को एक पेड़ के नीचे चबूतरे पर बिठा दिया और बताने लगे कि पहले इन पठारी भागों के ऊपर बहुत बड़े बड़े घने जंगल थे और इनके अंदर सांभर, चीतल, तेंदुए, शेर, खूंखार जानवर रहा करते थे। लेकिन लोगों ने जंगल काट दिया तो जिस वजह से अब जंगली जानवर भी कम हो गए हैं। अब पहाड़ियों के बीच जंगलों के अंदर आदिवासी भी रहते हैं। ये जंगलों से तेंदू पत्ता, शहद इकट्ठा करते हैं और पास के बाज़ारों में भेजते हैं। तेंदू पत्ता बच्चों क्या होता है? बीड़ी बनाने के काम आता है। आपने देखा होगा कि बीड़ी एक पत्ते के अंदर लिपटी हुई होती है, वो तेंदू पत्ता होता है, तेंदू के पेड़ का पत्ता। फिर उन्होंने ये भी बताया कि आजकल सरकार जंगल को काटने के लिए, रोकने के लिए कानून बना रही है ताकि जंगलों का संरक्षण किया जा सके। अब वहाँ के मकानों के बारे में क्या बताते हैं महावीर? अ, बालमपुर में मकान स्थानीय रूप से मिलने वाली चीज़ों के बने होते हैं। गांव वाले पत्थर और मिट्टी से जोड़कर दीवारें बना लेते हैं। लकड़ी, बांस एवं स्थानीय घास की सहायता से ये छत बनाते हैं। कुछ लोग छत को खपरेल यानी कि मिट्टी की टाइल्स जो कि गांव वाले स्वयं बनाते हैं, मिट्टी की टाइल्स से पक्का कर लेते हैं घास फूस की जगह। कई घरों में छत भी पत्थर के बड़े बड़े टुकड़ों से बना ली जाती है। पठारी भागों में पत्थर तो आसानी से मिल जाते हैं। यहाँ के लोग कगार से पत्थर के नए टुकड़ों को काट लेते हैं। इसके अलावा बालमपुर में यातायात के साधन के रूप में बैलगाड़ी और छोटे छोटे मोटर वाहन चलते हैं। पिछले कुछ वर्षों में कच्ची सड़कें यहाँ की पक्की हो गई हैं। इससे ट्रक एवं बसों के चलने में भी आसानी हो गई है। फिर बच्चों ने उनसे पूछा कि क्या काका यहाँ के सभी गांव ऐसे ही हैं? तो महावीर ने कहा कि हाँ, पठारी भागों के सभी गांव लगभग ऐसे ही हैं। इन क्षेत्रों में वर्षा अधिक नहीं होती है। पूरे पठारी भाग के उत्तरी भाग में गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्मी और सर्दियों में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। पठार के दक्षिण भाग में गर्मियों एवं सर्दियों में तापमान में ज़्यादा अंतर नहीं होता है, यानी कि पठार का जो दक्षिणी भाग है वहाँ पर तापमान में ज़्यादा अंतर नहीं होता है।
फिर वो बताते हैं बच्चों को कि इन पठारों में देश के लिए बहुत बड़ा ख़जाना भी छुपा हुआ है। तो बच्चे एक्साइटेड होकर पूछते हैं कि कैसा ख़जाना? आ, तो वो बताते हैं कि इन पठारों में कोयला, लोहा, तांबा आदि मिलते हैं। इन्हें हम ज़मीन से खुदाई करके निकालते हैं। छोटा नागपुर का पठार खनिजों के लिए विशेष रूप से जाना जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा मशहूर है। हर्ष ने धीरे से कहा, गुरुजी, हमें उन जगहों को भी दिखाएँ जहाँ से ये खनिज निकाले जाते हैं। बच्चों, इन स्थानों को खान कहते हैं। इन स्थानों पर हम अगली बार आएँगे, यानी कि नेक्स्ट चैप्टर में आगे आप खानों के बारे में पढ़ोगे। अब बच्चों, इस चैप्टर के फिलअप्स हैं। पठार का ऊपरी हिस्सा नुकीला ना होकर चपटा और सपाट होता है। भोपाल शहर मालवा के पठार पर बसा है। Bharat के pathari भाग पर मुख्यतः कौन सी मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है। Bharat का प्रायद्वीपीय पठार अरावली से नीलगिरी नीलगिरी तक फैला है। बच्चे भोपाल के बाद कौन सी जगह गए थे? तो विदिशा गए थे। अब बच्चों, इस चैप्टर के राइट रॉन्ग है। pathari भूभाग कठोर और पुरानी चट्टानों से बना होता है, तो बिल्कुल सही बात है। pathari क्षेत्र में पशुपालन मुख्य रूप से किया जाता है, तो बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि यहाँ पर पशुओं को चारा नहीं मिल पाता है ज़्यादा मात्रा में, इसलिए यहाँ पर पशुपालन मुख्य रूप से नहीं किया जाता। विदिशा शहर विंध्य आंचल के pathari भाग पर स्थित है, तो बिल्कुल सही बात है। आगे है, नदियाँ और नाले कगार से उतरते हुए अपने साथ लाए कंकड़ पत्थर कगार के पास वाले खेतों में जमा कर देते हैं, तो बिल्कुल सही है। अगला है, pathari क्षेत्रों में कुएँ आसानी से खोदे जा सकते हैं, तो बच्चों बिल्कुल आसानी से नहीं खोदे जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ की ज़मीन बहुत ज़्यादा पथरीली और सख्त होती है। अब है टेक्स्ट बुक के question answer. पहला क्वेश्चन है कि Bharat के दो पठारों के नाम बताओ, तो मैंने यहाँ पर लिखा आंसर का मालवा का पठार तथा दक्कन का पठार। दूसरा क्वेश्चन है कि pathari भागों में मुख्यतः किन फसलों की खेती की जाती है? तो आंसर लिखोगे कि pathari भागों में मुख्यतः गेहूं, चना और मसूर की खेती की जाती है। अगला क्वेश्चन है कि pathari भागों में कुएं की खुदाई मुश्किल क्यों है? तो आंसर लिखोगे कि pathari भागों में कुएं की खुदाई मुश्किल इसलिए है क्योंकि यहाँ कठोर चट्टानें होती हैं तथा पानी भी बहुत गहराई में जाकर मिलता है। तो स्क्रीनशॉट लेकर हैंड टू हैंड लिखते जाना। आगे है, कगार से नीचे बहती नदियों पर बांध बनाने से क्या फ़ायदा है, क्या लाभ है? तो आंसर के अंदर लिखोगे कि कगार से नीचे बहती नदियों पर बाँध बनाने के निम्नलिखित लाभ हैं। पहला है, बाँध से सिंचाई के लिए पानी मिलता है। दूसरा है, पत्थर और रेत पानी के साथ बहकर खेतों तक नहीं पहुँचते हैं और खेत खराब होने से बच जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पठारी भूभाग को अध्यापक ने देश का खजाना क्यों कहा है? अब देखो अगला क्वेश्चन के आंसर लिखोगे कि पठारी क्षेत्रों की खानों में कई प्रकार के खनिज जैसे कि कोयला, लोहा और तांबा आदि पाए जाते हैं। इसी वजह से उन्होंने इसे खजाना कहा है देश का। बच्चों टेक्स्ट बुक का अगला क्वेश्चन है कि मालवा के पठार को आपको मानचित्र में दिखाना है। तो बच्चों मालवा का पठार है कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। तो आप यहाँ पर मध्य प्रदेश में मालवा के पठार को दिखा दोगे। अब बच्चों ऑप्शनल question answer है जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि Bharat का अधिकतर प्रायद्वीपीय भाग पठार है। अधिकतर खानें पठारों में मौजूद होती हैं, है ना। खानों के अंदर से बच्चों मिनरल्स वगैरह निकाले जाते हैं, कोयला, तांबा वगैरह। मालवा का पठार उत्तरी मैदान से ऊंचा है। याद रखोगे कि मालवा का पठार किससे ऊंचा है? उत्तरी मैदानों से ऊंचा है, मगर पहाड़ों से नीचा होता है। डैश और डैश नदियां मालवा के पठार से बहती हैं। तो कौन-कौन सी नदियां बहती हैं? तो आंसर होगा चंबल और बेतवा। अगला क्वेश्चन है कि काली मिट्टी डैश के लिए अच्छी है। तो कपास की खेती के लिए काली मिट्टी बहुत अच्छी होती है। पठारों में डैश का अभाव है, तो चारे की कमी है पठारों के अंदर। अ, तेंदू की पत्तियां किस चीज़ के अंदर उपयोग की जाती हैं? बीड़ी बनाने में उपयोग की जाती हैं तेंदू की पत्तियां। कागर एक क्या है? ढाल है, ढालू रास्ता है। अगला क्वेश्चन है कि Bharat के अंदर पठार जो हैं उनके नाम बताओ। तो मालवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार, छोटा नागपुर का पठार और दक्कन का पठार। पठारों से बहने वाली कम से कम तीन नदियों के नाम बताने हैं जो नदियां पठारों से बहकर निकलती हैं। तो नर्मदा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी आदि। भोपाल शहर का नाम भोपाल किस बिना पर रखा गया? आंसर लिखोगे कि भोपाल में स्थित बड़ा तालाब और छोटा तालाब को भोजताल के नाम से जाना जाता है, तो इसी के नाम पर भोपाल शहर का नाम पड़ा। अगला क्वेश्चन है कि क्या पठारों पर कोई वन जीवन है? तो कभी पठारों पर घने जंगल हुआ करते थे। शेर, सांभर, चीतल, तेंदू, रीछ यहाँ रहा करते थे, परंतु वनों की कटाई के कारण जंगली पशुओं की जो संख्या है वो घटती चली गई। अब वनों के अंदर आदिवासी रहते हैं। तो बच्चों चैप्टर कंप्लीट होता है।